Hyper text markup language HTML, इसके क्वेश्चन आंसर देख रहे हैं। HTML के क्वेश्चन आंसर्स यानी एक्सरसाइजेस देखेंगे कुछ। पहले फिल इन द ब्लैंक्स है, dash is the building block of HTML। Building block क्या है? tags। tags जो है वो बिल्डिंग ब्लॉक है आपके HTML के। HTML document must have dot HTML या फिर डॉट HTM, ये एक्सटेंशन होना चाहिए। Dash, dash tag is used to write line और टेक्स्ट इन सेंटर। तो कौन सा आपका ऐसा टैग होता है जिसको, जिससे आप सेंटर कर सकते हैं? तो उसके लिए सेंटर टैग ही होता है। इसको इस तरीके से लिखता हूं मैं, align is equal to centre, इस तरीके से करेंगे। Dash tag is used to set paragraph, तो पी होता है उसके लिए पैराग्राफ सेट करने के लिए। और to insert image dash tag is use, उसके लिए हमारे पास IMG टैग है। तो इस IMG टैग में आप सोर्स देते हैं, चाहे इंटरनल हो तो वही सीधा फाइल का नाम लिख दीजिए, जेपीजी फाइल या जो भी आपकी इमेज फाइल हो, और नहीं तो अगर एक्सटर्नल हो तो पूरा पाथ देना पड़ता है इसमें। ट्रू और फॉल्स बताइए। HTML tags, tags are case sensitive, ये आपका फॉल्स है क्योंकि HTML tags छोटा लिखे बड़ा लिखे कोई फर्क नहीं पड़ता है। H1 से लेकर H6 टैग रिप्रेजेंट करते हैं हेडिंग tags और डिफरेंट साइज, बिल्कुल सत्य है। P tag is used to insert new line और इंसर्ट एंटर इन HTML, नहीं ये बिल्कुल गलत है क्योंकि इसके लिए हम BR यूज करते हैं, break tag, line break. IMG tag is used to insert images in web page, बिल्कुल सत्य है ये। B tag is used to make, make text italics, नहीं ये बोल्ड करने के लिए होता है, इटैलिक करने के लिए आई होता है। वो टेक्स्ट यहां लिखिए और इस तरीके से बंद करिए। शॉर्ट आंसर क्वेश्चन देख रहे हैं, HTML क्या है? HTML एक लैंग्वेज है, बेसिकली दिस इज एक लैंग्वेज जो आपके कंप्यूटर या वेब ब्राउजर को डायरेक्ट करती है कि आपका टेक्स्ट कैसा दिखना चाहिए, आपके कंटेंट कैसे दिखना चाहिए। HTML में hyper text markup language full form है इसका। हाइपर टेक्स्ट का मतलब होता है कि उसमें लिंक्स होती हैं जिससे आप अलग-अलग पेजेस में नेविगेट करेंगे। मार्कअप मतलब टैग बेस्ड लैंग्वेज है ये, टैग आपको दिखाई देंगे इसमें, और लैंग्वेज इसलिए है क्योंकि कंप्यूटर को डायरेक्ट करती है। Name any two attributes used with body tag. अब बॉडी टैग में आप एक मैं आपको बता देता हूं, एक तो बीजी कलर है, बैकग्राउंड कलर कर सकते हैं आप, बैकग्राउंड कलर दिखा सकते हैं कि भाई ग्रीन हो कुछ है। एक और भी है इसमें टेक्स्ट, टेक्स्ट कलर के लिए, तो टेक्स्ट इक्वल टू आप कर, कर सकते हैं, जैसे बीजी कलर आप कर दीजिए रेड और इसको कर दीजिए व्हाइट, ऐसे कर सकते हैं। तो पूरे बैकग्राउंड को कलर करने के लिए बीजी कलर और बाकी जो कलर ऑफ टेक्स्ट यहाँ पर होंगे उसको करने के लिए आप टेक्स्ट कर सकते हैं।
Write the HTML code to set the background colour to yellow. तो बैकग्राउंड कैसे करेंगे, आप ऐसे करेंगे body BG colour equal to red, ये डबल कोट्स है, छोटा बड़ा लिखिए कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे करके बॉडी, बॉडी पे लिखेंगे इसको, फिर बॉडी बंद भी करना पड़ेगा ऐसे। How do you insert image in HTML document, उसके लिए आप यूज करेंगे ये वाला का टैग IMG, यहाँ सोर्स देंगे और इसको बंद करेंगे। अब देखिएगा यहाँ पर आपके पास और भी attributes आते हैं, यहाँ पर होता है विड्थ, इसको मतलब 100 कर सकते हैं, ऐसे कर सकते हैं। इसके आगे होता है हाइट, उसको भी इस तरीके से कर सकते हैं। ये सोर्स में बताऊं, यहाँ पर आप पूरा पाथ देंगे जहां पर आपकी इमेज होगी। अगर आपकी इमेज HTML जहां रखी है फाइल वहीं पे होगी तो कोई दिक्कत नहीं, सीधा नाम लिख दीजिए, लिख दीजिए, नहीं तो आपकी जहां रखी होगी वहां का पाथ देना पड़ेगा आपको और साथ में फाइल का नाम। What does this N in the HN tag me indicate? देखिए HN मतलब 1 से लेकर 6 तक, तो H1 से लेकर H6 तक ये सबसे बड़ी हेडिंग होती है, ये सबसे छोटी हेडिंग होती है। तो हेडिंग देने के लिए, क्योंकि एक डॉक्यूमेंट में हेडिंग देना पड़ेगा, हेडिंग देंगे बाद में कंटेंट लिखेंगे, तो उसके लिए हेडिंग tags. तो ये कुछ हमने एक तरीके से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस कह लीजिए लिए HTML के। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।